सिवान का दयानंद आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज और इसकी यूनिवर्सिटी कामेश्वर सिंह दरभंगा विश्वविद्यालय प्रशासन एक व्यवस्थित उदंडता के जरिए कानून को चकमा देने में महारत हासिल कर चुका है। कॉलेज और यूनिवर्सिटी के इस जोड़े ने आपसी सांठगांठ से कानून की जो धज्जियां उड़ाई है उसकी रिपोर्टिंग हम विगत कई सालों से करते आए हैं। आइए अब आपको बताते हैं कि केएसडीएस यूनिवर्सिटी ने इस बार क्या उदंडता की है। फहरिस्त तो वैसे बड़ी लंबी चौड़ी है, लेकिन हाल ही में जो हुआ है इसकी सूचना पेशे खिदमत है। केएसडीएस यूनिवर्सिटी के सिपहे सलार यानी वाइस चांसलर महोदय यानी प्रोफेसर शशिनाथ झा का कार्यकाल सितंबर 2023 में पूरा हो रहा था। इसी के मद्देनजर बिहार के राज्यपाल ने वाइस चांसलर साहब को कार्यकाल समाप्ति के तीन महीने पहले 7 जुलाई 2023 को ही यह ताकीद कर दिया था कि वाइस चांसलर बिना राजभवन के अनुमति के किसी प्रकार का पॉलिसी डिसीजन यानी नीतिगत फैसला न लें। मगर महामहिम के इस आदेश को जैसे vice chancellor professor Shashinath Jha साहब ने कूड़े के ढेर में फेंक दिया और धड़ल्ले से नियुक्ति, तबादला, मनोनयन, सेवा विस्तार, निर्वाचन समेत कई नीतिगत निर्णय लिए। इसी क्रम में उन्होंने कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय के अधीन आने वाला सिवान के दयानंद आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज में एक ऐसा तारीखी कारनामा करवाया जिसने सबको हैरान कर दिया। वाइस चांसलर साहब ने 24 जुलाई 2023 को एक अधिसूचना के जरिए सिवान के दयानंद आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज के शासी निकाय का गठन करने का फरमान जारी कर दिया, जो राजभवन के आदेश का सीधे तौर पर खुला उल्लंघन है। बहरहाल आइए अब मोटे तौर पर जान लेते हैं कि शासी निकाय है क्या। बिहार राज्य विश्वविद्यालय अधिनियम 1976 की धारा 60(1 के तहत ये कॉलेज में सात सदस्यों की एक टीम होती है जिसका काम यूनिवर्सिटी जिन नियम कानून से संचालित होती है उन्हें लागू करवाना होता है। इसके सदस्य कॉलेज के प्रिंसिपल, शिक्षकों के प्रतिनिधि, यूनिवर्सिटी द्वारा मनोनीत एक प्रतिनिधि, कम से कम अनुमंडल स्तरीय एक प्रशासनिक पदाधिकारी, कॉलेज के एक दानदाता, एक शिक्षाविद और संबंधित क्षेत्र के विधायक, विधान पार्षद या सांसद में से कोई एक होता है। चलिए अब लगे हाथ ये भी बता देते हैं कि सिवान के दयानंद आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज में जो गैरकानूनी ढंग से शासी निकाय का गठन हुआ है उसके सदस्य कौन-कौन महानुभाव हैं। स्क्रीन पर दिख रहा कुलपति महोदय के इस फरमान में नाम थोड़े धुंधले हैं, हम आपकी सहूलियत के लिए इन्हें पढ़ देते हैं। प्राचार्य का पद पदेन होता है, यानी पहले सदस्य के रूप में कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर प्रजापति त्रिपाठी हैं। सांसद अथवा विधानमंडल के सदस्य के रूप में पूर्व स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय का नाम है।
सरकारी प्रतिनिधि के रूप में अनुमंडल पदाधिकारी हैं और विश्वविद्यालय प्रतिनिधि के रूप में विधायक बच्चा पांडे का नाम शुमार है कुलपति के आदेश से। इसके अलावा जो अन्य सदस्य हैं उनका भी परिचय हम आपसे करवा देते हैं। अध्यक्ष के रूप में महाचंद्र प्रसाद सिंह को गद्दी नशी किया गया है। अजीब विडंबना है कि ये साहब पिछले एमएलसी चुनाव में वीरेंद्र नारायण यादव से हार गए थे। बता दें कि वीरेंद्र नारायण यादव जो पिछले शासी निकाय की टीम में सदस्य थे, मगर इस बार उन्हें हटा दिया गया। कई लोगों का आरोप है कि कॉलेज में सवर्ण तबके के वर्चस्व के कारण ऐसा हुआ और सचिव के रूप में 80 साल के बुजुर्ग रामानंद पांडे को लाया गया है। गौरतलब है कि रामानंद पांडे कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर प्रजापति त्रिपाठी के रिश्ते में ससुर लगते हैं। यही रामानंद पांडे आज से 35 साल पहले भी इस कॉलेज के सचिव थे। इन पर आरोप है कि इन्होंने तब एक ऐसा दांव पेंच लगाया था जिससे प्रिंसिपल बनने की योग्यता नहीं रखने वाले इनके दामाद डॉक्टर प्रजापति त्रिपाठी प्रिंसिपल बन गए थे और तब से अब तक प्रिंसिपल बने हुए हैं। इतना ही नहीं, अब ऐसा कहा जा रहा है कि इन्हें प्राचार्य डॉक्टर प्रजापति त्रिपाठी के पुत्र सुधांशु शेखर त्रिपाठी को कॉलेज का नया प्राचार्य बनाने के लिए लाया गया है। बहरहाल हम ये कहानी फिर कभी विस्तार में बताएंगे, लेकिन फिलहाल सवाल उठता है कि आखिर केएसडीएस यूनिवर्सिटी के कुलपति प्रोफेसर शशिनाथ झा ने सीवान के दयानंद आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज में कानून को लागू करवाने के लिए एक गैरकानूनी गवर्निंग बॉडी आखिर क्यों बनाई? और सवाल यह भी उठता है कि ऐसी हरकत के लिए बिहार के महामहिम राज्यपाल सह कुलाधिपति कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय के कुलपति पर क्या एक्शन लेंगे, या हर बार की तरह इस बार भी ये मामला भी यूं ही मैनेज हो जाएगा। आगे के जो अपडेट्स होंगे हम आपको देंगे। देखते रहिए samay siwan.